हेलो नवस्कार दोस्तों मैं हूँ आशे सुराब देख रहे हैं दोकता में मैं आपके इस वीडियों बतांगो दोस्तों कि पेटी अंबालेट को आप अपने अधार काट से कैसे लिंक करेंगे और किस तरीके से वेरिफाइट करेंगे इसकी फूरी प्रेसिसिंग इस वीडिय है और आप उनका यूज करके आप अपने पेटियम बालेट को वेरिफाइट कर पाएंगे कैसे वेरिफाइट करना है इस वीडियो को आगे तक और दिखीगा सब सब पहले आपको कहकरना है गोल्डन गैट अप्लिकेशन को अपने मुवाइल फॉन पर डाउनलोड करना है वैसे तो मैंने इसे पहले से अपने मुवाइल फॉन पर डाउनलोड कर लिया अगर आप चाहते हैं इसे डाउनलोड करें तो मैंने इसका लिंक डिस्कुर्शन ने दे रखा है आप यह सोच रही होंगी कि यह अप्लिकेशन आपको प्ले इस्टोर पर मिल जाएगी नहीं आपको यह एप्लिकेशन प्ले इस्टोर पर नहीं मिलेगी मैंने इसका लिंक डिस्कुर्शन ने दे रखा आप वहां से डाउनलोड कर लिजेगा अब जैसे कि मैंने इससे पहले से अपने मोगायल फोन पर ओपन कर लिया है जैसे आप ओपन करेंगे तो यहां पर आपको पासवर्ड तो आपको क्या करना है मैंने डिस्कुस्टन इसका registered mobile number and paytm password इंटर कर दिया है तो आप उसे यहाँ पर आप देखेंगे star and new task तो यहाँ पर simply एक ही options आपको enable मिलेगा customer ekyz तो simply आपको क्या करना है इस पर क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पर देखेंगे customer mobile number तो simply आपको उस mobile number को इंटर करना है जो आपका paytm wallet को verified करना है आधार कार्ड से इसके बाद प्रसेट पर क्लि condition तो नीचे आप देखेंगे I agree इस पर आप क्लिक कीजिए इसके बाद enter OTP तो आपको क्या करना है उस नमर पर एक OTP आया होगा उसे यहाँ पर enter करना है अगर OTP नहीं आता है तो आप recent code पर क्लिक कीजिगा इसके बाद verified पर क्लिक कीजिए इसके बाद आपके सामने customer status आपक customer आधार नमबर इंटर करने के बाद आप नीचे देखीगा process इस पर आप क्लिक कीजिए इसके बाद आपके सामने आता है scanner fingerprint तो यहाँ पर कहरा please customer fingerprint on other scanner नीचे आप देखेंगे activation scanner तो आपको क्या करना है अपना biometric device अपने mobile phone पर connected रखना है इसके बाद activation इस गरणर पर क्लिक कीजिए अब आपको क्या करना आपके सामने आपके आधार काड की सारी details आ गई है नीचे आप देखेंगे confirm option है simply आप इस पर क्लिक कीजिए इसके बाद आपके सामने additional detail ओपन हो जाती तो यहाँ पर आपको क्य detail हो जाने के बाद आप इसे थोड़ा सा उपर के और scroll करेंगे तो यहाँ पर देखीगा yes yes के checkbox आपको मिलते हैं तो simply आप क्या करना है yes yes इसके बाद नीचे आप देखेंगे does customer has a pen card अगर customer के पास pen card है तो आप yes कीजिए अगर नहीं है तो no कर दीजिगा मैं pen card नहीं देना चाहूंगा इसलिए no पर क्लिक किया इसके बाद annual agriculture income तो यहाँ पर आपको 00 इसके बाद annual non agriculture income यहाँ भी आपको 00 इसके बाद does customer want to open a saving accounts with paytium payment bank तो यहाँ पर आपको no कर देना है अगर head लेना चाहते हैं तो आप yes कर दीजिए अगर नहीं लेना चाहते तो no पर क्लिक इसके बाद last और आखरी स्टेप आता है byometric authorization तो यहाँ पर आपको confirm करना है कि आपका fingerprint सही है या नहीं उसका verified करता है last में तो आपको कह करना है authorization पर click करना है अब आपको कह करना final step में आप अपना fingerprint पुना है दीजिएगा fingerprint capture successfully यह देखिए आपके सामने एक message so कर रहा है your wallet will be upgraded you will receive an SMS for the sum okay पर click किजिएगा आपका आधार card से verified हो गया Paytm account देखे दोस्तों बढ़ी आसान और बहुत ही सरायल तरीके से मैंने आपके इस वीडियो पर बताए किस तरीके से आप अपने Paytm wallet को आधार card से link कर verified कर पाएंगे तो यह वीडियो आपके लिए useful रहा हुआ दोस् करना जाते हैं तो हम आपने चैनले को जरू सक्सकाइब किजिए का साथ यह साथ बैल आइकन को विज़ारे किलिक कीजिए ताकि जब भी मैं नई वीडियो अप्लोड करू दोस्तों उसकी notification हमेज़ा की तरह आप तक पहुंचे तो फिलाल वीडियो पर इतना ही फिर मिलूं पिस जय हिंद वल्दे मातरम